राम राम। आज हम प्रातःकाल जगकर अपनी हथेली का दर्शन करते हुए किस श्लोक का उच्चारण किया जाता है वो जानेंगे। पहला चरण, कराग्रे। क अक्षर पूरा है। अक्षर पूरा जब आधे अक्षर में अ मिक्स होता है तो बनता है तो करा ग्रे का मतलब हुआ ग आधा और र पूरा। अक्षर जो पूरा होता है उस पर मात्रा लगती है, र पूरे पर ए की मात्रा तो ग्रे, कराग्रे। वसते, ते को दीर्घ करना है, वस दोनों अक्षर पूरे हैं तो इनको वसते नहीं बोलना है, वसते। ल ल के बाद में क्ष, क्षत्रिय वाला आधा, ल के साथ आधा का लक्ष्मी, आधे क्षत्रिय का मतलब है आधा क और आधा षटकोण वाला आधा अक्षर। तो आधे क को आपने ल के साथ जोड़ा लक, और आधे श को मी के साथ लक्ष्मी, मात्रा दीर्घ है तो ई की बड़ी ई की मात्रा है तो आपको विसर्ग को ही पढ़ना है, लक्ष्मी ही। पहला चरण फिर से, कराग्रे वसति लक्ष्मी ही। सेकंड चरण, कर मध्य, आधे ध के साथ ये मध्य, कर मध्य नहीं करना है इसको, काफ़ी लोग कर मध्य पढ़ते हैं, इसको कर मध्य पढ़ना है, कर मध्य। स अक्षर पूरा, र के साथ आधा स सरस, व अक्षर पूरा और ती को दीर्घ दीर्घ करना है, सरस्वती, कर मध्ये सरस्वती। तीसरा चरण, कर अक्षर पूरा तभी बनता है जब उस अक्षर में अ का उच्चारण मिक्स किया जाता है, ये हम पहले जान चुके हैं। तो कर, मुंह की मात्रा दीर्घ और ले को भी दीर्घ करना है तो मूले तू, मात्रा छोटी है तू, गो को दीर्घ करना है गोविंद, द में अ की मात्रा तो विसर्ग को ह पड़ा है। पहले चरण में हमने लक्ष्मी शब्द देखा था, उसमें म पर बड़ी ई की मात्रा थी तो विसर्ग को ही पड़ा था, लक्ष्मी ही। वैसे ही द में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, गोविंद। तीसरा चरण फिर से, करमूले तु गोविंद। चौथा चरण, प्र, प्र का मतलब हुआ प आधा और र पूरा। जैसे आपने पहले चरण में ग्र, कराग्रे में ग्र पढ़ा था, ग आधा र पूरा, बिल्कुल वैसे ही प आधा र पूरा, प्र। प्रभाते, ते को दीर्घ करना है, भा को भी दीर्घ, प्रभाते कर, द अक्षर पूरा है, श के ऊपर आधे र की मात्रा द के साथ करनी है, द श, न के साथ आधा म दर्शनम। चौथा चरण फिर से, प्रभाते कर दर्शनम। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, कराग्रे वसति लक्ष्मीः कर मध्ये सरस्वती करमूले तु गोविन्दः प्रभाति करदर्शनम्। एक बार फिर से, कराग्रे वसति लक्ष्मीः करमध्ये सरस्वती करमूले तु गोविन्दः प्रभाति करदर्शनम। श्लोक का अर्थ हुआ कराग्रे, कर यानी हाथ, हाथ की अग्रभाग में। हम अपनी हथेली के दर्शन फोटो में कर पा रहे हैं। तो देखिए हाथ की अंगुलियों का जो अग्र यानी आगे वाला भाग है, वहाँ पर लक्ष्मी जी निवास कर रही हैं। हाथ के मध्य भाग में माँ सरस्वती जी को विराजमान हुए दिखाया गया है और हाथ के मूल भाग में, मूल का अर्थ होता है जड़, हाथ की जड़ मतलब कि हाथ का निचला भाग, हथेली का निचला भाग, उस मूल भाग में गोविंद भगवान के दर्शन हो रहे हैं। प्रभात यानी प्रातःकाल में, कर दर्शनम हथेली के दर्शन करते हुए। तो क्या कह रहे हैं कि हाथ के अग्रभाग में माँ लक्ष्मी निवास करती हैं, हाथ के मध्य में माँ सरस्वती और हाथ के मूल भाग में गोविंद निवास करते हैं। प्रभात प्रातःकाल में मैं अपनी हथेली का दर्शन करता या करती हूँ। एक चीज़ और इस श्लोक के माध्यम से कही गई है कि हम जो किस्मत भाग्य का भरोसा करके किसी चीज़ को पाने की कोशिश करते हैं, तो हम प्रातःकाल उठकर जब अपनी हथेली के दर्शन करेंगे तो हमें पता चलेगा कि धन की प्राप्ति मतलब लक्ष्मी जी की प्राप्ति हाथ से ही हो सकती है, मतलब मेहनत से ही हो सकती है। सरस्वती अर्थात विद्या की प्राप्ति भी हम अपने हाथों से मेहनत करके ही कर सकते हैं और भगवान की भक्ति भी हमारे हाथों से लोगों की सेवा करने से ही संभव है। इसलिए सब कुछ हमारे हाथों से कर पाने पर संभव है, चाहे वो धन हो, चाहे वो विद्या हो, चाहे प्रभु की प्राप्ति हो, तो सब कुछ हमारे हाथों से संभव है। इस हाथ से सेवा करके, इस हाथ से विद्या अर्जित करके और इस हाथ से मेहनत करके धन कमाकर। तो इसलिए हमें अपनी मेहनत पर भरोसा करना है, ना कि भाग्य पर। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।